Hello everyone, previous lecture में हम लोगों ने mean, median और मोड के बारे में पढ़ा था। बिल्कुल बेसिक बेसिक आइडिया मैंने आपको दिया था, mean एग्जैक्टली क्या है, मोड क्या है, median क्या है एंड सो ऑन, है ना। अच्छा, आज के लेक्चर में हम लोग थोड़ा सा ग्रुप डेटा के बारे में देखने की कोशिश करेंगे कि अगर हमने ग्रुपिंग कर रखी है तो हम कैसे काम करें। सिंपल एग्जांपल दूंगा, ऐसे नहीं बोलता, नहीं तो आप परेशान होगे। डायरेक्ट एग्जांपल पे आओ सीधा, ठीक है। देखो, मार्क्स ऑब्टेन्ड है, that is X I, number of students is F I, और F I into X I करके हमने यहाँ पे रखा हुआ है, है ना। बिल्कुल मतलब थोड़ी सी कैलकुलेशन बचाने के लिए ये सब टेबल मैं आपके लिए लेकर के आया हूँ। तो 10 नंबर वाले कितने स्टूडेंट है, एक स्टूडेंट है। 20 नंबर वाला एक बच्चा है, 36 नंबर वाला तीस, तीन बच्चे हैं, 40 नंबर वाले चार बच्चे हैं एंड सो ऐसे करके टोटल है। तो हमने F I into X I करके रख लिया और ये एफ आई हो गया हमारा टोटल। ये टोटल नंबर स्टूडेंट्स कितने हो गए, 30 हो गए। You can check this out. और F I into X I करके देख लिया हमने, ये आ गया। तो आप समझ पा रहे हो कि भाई मैंने फार्मूला नहीं बताया, लेकिन बेसिक सी बात है, mean क्या होता है भाई, एवरेज। तो एक्स बार से हम उसको रिप्रेजेंट करा सकते हैं, that is nothing but sigma F I X I upon sigma F I. That is very obvious. ये सब चीज़ें आप बहुत, अ, मतलब you can say इसके बारे में मुझे बोलना भी नहीं चाहिए, है ना। सिंपल एवरेज वगैरह ये है ये और कुछ नहीं है, ये आप निकालना जानते ही हो। तो हमने number of students and marks of और नंबर ऑफ स्टूडेंट्स को मल्टीप्लाई करा करके रख लिया, तो टोटल मार्क्स ये आ गया। तो that is nothing but F I X I. इन सबको हमने सम कर लिया, सिग्मा मतलब हमने इन सबको सम कर लिया और टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स से इसको डिवाइड कर दिया, that is sigma F I. तो दैट इज द mean, ठीक है। तो mean हमने यहाँ पे डायरेक्ट निकाल ली, तो इसका आंसर कितना निकलेगा जी, 1779 डिवाइडेड बाय 30। तो इसको आप कैलकुलेट करके देखना 59.3 ऐसे कुछ आएगा ये, आप प्लीज अपने आप चेक कर लेना, ठीक है जी। ओके, नोट डाउन करो इसको। अच्छा, अब मैं दिखाता हूँ आपको ग्रुपिंग कैसे होगी। ये तो बिल्कुल बेसिक कंसेप्ट होगा जो हमने लास्ट लेक्चर में पढ़ा था, उसको बस हल्का सा रिवाइज कराया, ठीक है। और हम आते हैं, थोड़ा सा नई बात भी बताई, ये सब फॉर्मूले हमने लास्ट लेक्चर में नहीं देखे थे, बट ये बिल्कुल ऑब्वियस है, इसमें ज़्यादा मुझे एक्सप्लेन करने की भी जरूरत नहीं है। अच्छा, अब हम आते हैं जी ग्रुप डेटा की तरफ। तो हम क्या करते हैं ना, अब ये देखो डेटा बहुत ज़्यादा है, है ना, अभी तो आपको बहुत कम नजर आ रहा है, लेकिन रियल लाइफ सिनेरियो की अगर हम बात करें तो हजारों, अ, रोज हो सकती हैं, है ना, एक ही टेबल के अंदर हजारों रोज हो सकती हैं। तो उन सब डेटा को एनालाइज करना और वो सब करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। उस केस में क्या करा जाता है ना, हम ग्रुपिंग करके रख लेते हैं, है ना। तो हम एक range बना लेते हैं, जैसे मैं बोल देता हूँ कि 10 से 25 नंबर वाले कितने बच्चे हैं वो देख लो, ऐसे करके। देखो मैं आपको अगले स्लाइड पे समझाता हूँ। देखो जैसे हमने ये बना लिया है ना, तो ये यहाँ पे अब हमको देखना है mean ऑफ ग्रुप डेटा। तो हमने क्या किया, क्लास इंटरवल हमने बना लिए। तो 10 से 25 नंबर वाले, 25 से 40 नंबर वाले, 40 से 55 नंबर वाले, 55 से 70 वाले, 70 से 85 वाले, 85 से 100 वाले। तो आ जाओ पीछे चेक करो जरा फटाफट। 10 से 25 नंबर वाले सिर्फ 2 ही बच्चे हैं, ये 1 प्लस 1 2।
ऐसे ही 25 से 40 नंबर वाले देखो, आपको लगेगा कि चार और तीन सात हैं, लेकिन यहाँ पे ना हम एक छोटी सी कन्वेंशन यूज करते हैं। देखो मैं आपको ऐसे बोलता हूँ, 10 से 25 वाले हमारे को वन प्लस वन दो बच्चे नजर आए ना, ऐसी 25 से 40 में आपको लग रहा है सात हैं, लेकिन मैं इसको तीन लूंगा। क्यों? क्योंकि और आगे फिर 40 से 55 आएगा, है ना। तो जो 40 नंबर वाले हैं, दो चॉइसेस हैं, या तो आप पहली वाली क्लास में रखो या दूसरी वाली क्लास में रखो, तो मतलब ये अपर वाली या लोअर वाली, तो हम लोअर वाली क्लास में रखेंगे, you can say higher वाली क्लास में रखेंगे। 40 से 55 हायर क्लास है ना, ये लोअर क्लास है, तो 40 के पास दो चॉइसेस हैं, 25 से 40 में भी और 40 से 55 में भी, तो हम 40 से 55 वाले में उसको रखेंगे। ये मेरी कन्वेंशन है, आपको जो फॉलो करना जैसे करना आप वो कर सकते हो, ठीक है, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। और वैसे भी मैं ये एनसीईआरटी की किताब से लेकर के आया हूँ, तो उन्होंने ये कन्वेंशन यूज करे तो मैं भी वही बता रहा हूँ आपको। बाकी आपकी इच्छा जो आप यूज करना चाहो, इसमें कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है, क्योंकि 40 के लिए आपके पास दो चॉइसेस है, आप जहां रखना चाहो आप रख सकते हो, ठीक है जी। तो आप देखो भाई 40 से 55 वाले में कितने स्टूडेंट्स जाएंगे जी, ये देखो ये है 40 वाले 4 हैं, 50 वाले 3 हैं, तो ये 7 हो जाएंगे, है ना, 40 से 55 वाले 7 हो जाएंगे एंड सो ऑन। अब आपको समझ में आ गया होगा, आप फटाफट से देखो 25 से 40 में 3 है, 40 से 55 में 7 है एंड सो ऑन। ये आप आराम से चेक कर सकते हो, ठीक है जी। तो यहाँ से बस ऐड करो और सब देख लो। तो again and again I am saying ये सब हम कर क्यों रहे हैं, बस हम सिर्फ आपको पहली बात तो ये समझाना चाहते हैं कि मीन ऑफ ग्रुप्ड डेटा कैसे निकाला जाता है, है ना। ग्रुपिंग कर रखी हो डेटा की तो हम मीन कैसे निकालेंगे, और यहाँ पे मैंने ग्रुपिंग का लॉजिक समझा दिया आपको, और वो ग्रुपिंग हम क्यों कर रहे हैं। Again and again I am saying बेटा, बहुत सारी रियल लाइफ में बहुत सारी रोज हो सकती हैं टेबल में, बहुत सारी, इन सबको देखना एनालाइज करना बड़ा मुश्किल हो जाता है। तो हम क्या करते हैं, रोज को क्लब करने की कोशिश करते हैं, है ना, हम उनको मर्ज करने की कोशिश करते हैं। तो उस चक्कर में हमने ग्रुपिंग कर ली और मैंने इंटरवल 15 का ले लिया, 15 मार्क्स का इंटरवल लिया है ना, 10 से 25 देख लो, 15 नंबर हो गए ना, तो 10 से 25 तक दो बच्चे थे, मैंने ऐसे पकड़ लिया, 25 से 40 में 3 बच्चे थे, ऐसे करके देखो यहाँ पे काफी सारी रोज थी, लेकिन हमने उसको काफी छोटा डेटा बना लिया, है ना। पहले देखो कितनी रोज थी, पूरा गिनना चाहते तो गिन लो बेशक से, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13, पहले 13 रोज थी और अब देखो कितनी रोज बन चुकी है, 1 2 3 4 5 एंड 6, है ना, 13 रोज से 6 रोज पे हम आ चुके हैं। तो बस थोड़ा सा डेटा थोड़ा सा कंडेंस हो गया, थोड़ा सा हम इसको अच्छे से विजुअलाइज कर पाएंगे एंड सो ऑन, और सब कुछ छोड़ो, सब चीजों को मारो गोली, गेट में क्वेश्चन आएगा जी, सीधा सीधा ये इंटरवल दे देगा और, और ये दे देगा, नंबर ऑफ स्टूडेंट्स दे देगा, और अब आपको कहेगा कि इसका मीन निकाल करके दिखाओ या you can say average निकाल करके दिखाओ। तो क्या करना होता है वो मैं अब आपको समझाने वाला हूँ, ठीक है जी। तो क्लास इंटरवल दिया हुआ होगा और ये नंबर ऑफ स्टूडेंट्स दिए होंगे, मतलब ये दो कॉलम्स आपको टेबल के दिए होंगे और कुछ नहीं। ये पूरा मैं इमेज उठा करके ले आया हूँ किताब में से, ताकि थोड़ी कैलकुलेशन में मेरे को टाइम बच जाए और मैं आपको जल्दी जल्दी एक्सप्लेन कर सकूं, नहीं तो क्वेश्चन में ये दो चीजें होंगी, क्लास इंटरवल और नंबर ऑफ स्टूडेंट्स। और अब आपको कहा जाएगा एवरेज निकाल करके दिखाओ या मीन निकाल करके दिखाओ, तो कैसे करना है, बहुत आसान काम होता है बेटा, कुछ नहीं है। पहली बात तो बार बार बता रहा हूँ, डेटा था, उससे ये हमारे को करना आ गया, इंटरवल बनाने आ गए, है ना। पंद्रह का इंटरवल ले लिया एंड वो सब कर लिया। पेपर में सवाल ये भी आ सकता है, इसका तो आप सीधा आंसर करके आओगे 59.3, इसमें तो कोई टेंशन नहीं है, मीन हम बहुत आराम से निकालना जानते हैं, sigma F I X I upon F I. लेकिन अगर बाय चांस ये आ गया तो फिर कैसे निकालना है वो मैं अब आपको बता रहा हूँ। तो क्लास इंटरवल गिवन है, नंबर ऑफ स्टूडेंट्स गिवन है, तो क्लास मार्क्स ये एक्स आई है ना, फार्मूला क्या था, sigma F I X I upon sigma F I, this is the formula ना। तो एफ आई तो है हमारे पास, है ना, मतलब फ्रीक्वेंसी तो है, नंबर ऑफ स्टूडेंट्स तो है हमारे पास कि कितने स्टूडेंट्स हैं, कितना नंबर लाए हैं and so on. But X I कैसे निकलेगा बेटा, इसका ना एवरेज ले लो, ऑफकोर्स बिल्कुल कॉमन सेंस ही कहेगी, एवरेज ले लो। दस से पच्चीस का एवरेज कितना होता है, सत्रह पॉइंट पांच। कैसे, दस जमा पच्चीस बटा दो, ठीक है ना, ऑफकोर्स एवरेज ले लो। तो ये मतलब ये, ये upper lower limit plus upper limit by two, सत्रह पॉइंट पांच। ऐसी पच्चीस से चालीस वाले का एवरेज कितना आ जाएगा, बत्तीस पॉइंट पांच। ऐसे चालीस से पचपन वाले का एवरेज कितना आ जाएगा, forty seven point five and so you can calculate yourself, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। बस lower limit plus upper limit by two, ये आ गई एवरेज। अब मजे की बात देखो, हमने यहाँ पे ना अप्रोक्सीमेशंस किए हैं, एग्जैक्ट आंसर मैं नहीं ला पाऊंगा। क्यों? क्योंकि ऑब्वियस सी बात है बेटा, एक थर्टीन रोज की कॉलम थी, सॉरी थर्टीन रोज की एक टेबल थी और आपने उसको छह रो की टेबल में कन्वर्ट कर दिया है, आपने काफी सारे रोज को मर्ज कर दिया है, तो ऑफकोर्स बेटा थोड़ा बहुत तो एरर आना जायज है ना, थोड़ा बहुत एरर आएगा, उसका हमारे को फर्क नहीं पड़ता। बट रियल लाइफ में सोचने की कोशिश करो कि अगर सपोज कर लो एक लाख वैल्यूज भी होती ऐसी या हजार वैल्यूज भी होती, तो भी हम देखो इंटरवल करके उसको काफी छोटा कर जाते और थोड़ा बहुत एरर होगा उससे हमारे को फर्क नहीं पड़ता, बट लगभग लगभग आंसर हम ले आएंगे, ठीक है। एरर देखो अब मैं आपको ध्यान से समझाता हूँ। देखो एक बच्चा था दस नंबर वाला और एक बच्चा था बीस नंबर वाला, तो टोटल बेटा कितने हो गए, दस जमा बीस तीस, ठीक है ना। तो तीस नंबर हुए हैं जी इन दोनों बच्चों के, एक एक दस नंबर वाला एक बीस नंबर वाला, टोटल तीस नंबर हुए हैं। लेकिन तुमने यहाँ पे क्या गड़बड़ कर दी, आपने दो बच्चे ले लिए और दोनों के सत्रह पॉइंट पांच नंबर ले लिए, तो आप कितना बना करके बैठे हो, पैंतीस नंबर बना करके बैठे हो। एक्चुअली में नंबर तीस है, ये इन दोनों को ऐड करो ना, बीस जमा दस तीस, एक्चुअली में तीस नंबर है, लेकिन तुम कितने पैंतीस बना करके बैठे हो, मतलब पांच बढ़ा दिए, थोड़ा सा एरर हो गया, कोई बात नहीं। अगला अगला रो में देखते हैं, पच्चीस से चालीस वाले टोटल तीन बच्चे थे और बत्तीस पॉइंट पांच तुम बना करके बैठे हो, तो तीन इंटू बत्तीस पॉइंट पांच that is ninety seven point five. आपने ninety seven point five numbers बनाए हैं तीन बच्चों के, पच्चीस से चालीस नंबर वालों के। और यहाँ पे देखना जरा, पच्चीस से चालीस ये एक ही था छत्तीस, और वो तीन बच्चे थे, बात समझ रहे हो ना, ती, तीन बच्चे थे छत्तीस वाले, तो छत्तीस इंटू तीन एक सौ आठ, एक सौ आठ नंबर होने चाहिए थे, लेकिन तुम कितने बना करके बैठो नाइन्टी सेवन पॉइंट फाइव, थोड़े से नंबर घट गए। तो वही बात है, कहीं बढ़ जाएंगे कहीं घट जाएंगे एंड सो ऑन, तो इसलिए थोड़ा बहुत मतलब लगभग उतना आंसर आने की हम मतलब उम्मीद है, है ना। एग्जैक्ट तो नहीं आएगा ऑफकोर्स, बट उसके आसपास हमारे को मिल जाएगा। यही फायदा होता है बेटा ये इंटरवल लाने का, है ना। बहुत सारा डेटा है, उसको हमने रोज को क्लब कर लिया तो थोड़ा सा छोटा डेटा बन गया हमारे पास, तो मतलब नंबर ऑफ रोज कम होगी, टेबल का साइज घट गया, और इस टेबल का डेटा को हम फटाफट से एनालाइज कर रहे हैं, कैलकुलेशंस भी बच जाएंगी, काफी कुछ हमारा सेव हो जाएगा।
नो डाउट एग्जैक्ट आंसर नहीं आएगा, बट उससे मिलता जुलता तो आंसर आ ही जाएगा। And again and again I am saying, GATE में डायरेक्ट क्वेश्चन आएगा, class interval number of students देकर के आपसे सीधा पूछ सकता है इसका mean निकाल करके दिखाओ, कोई टेंशन की बात नहीं है। mean कैसे निकलेगा, क्लास इंटरवल का mean निकाल लो, मतलब जैसे दस प्लस पच्चीस बाय दो, तो ये, ये सब करके निकाल लिए, तो एफ आई एक्स आई ये मल्टीप्लाई करा लेना है ना, ये एफ आई हमारे पास है नंबर ऑफ स्टूडेंट्स की सो है ही, और हर एक स्टूडेंट के मार्क्स इतने, ऐसे समझ लो दो बच्चे हैं और हर एक बच्चे के नंबर सत्रह पॉइंट पाँच है, तीन बच्चे हैं हर एक बच्चे के नंबर बत्तीस पॉइंट पाँच है, सात बच्चे हैं हर एक के नंबर फोर्टी सेवन पॉइंट फाइव है एंड सो ऑन। अब देखो, अब इसे चालीस से पचपन में सात बच्चे थे, forty seven point five number तुम लग, लगा करके बैठे हो हर एक बच्चे के, total three thirty two point five बना करके बैठे हो, और पीछे आकर के देखना चालीस से पचपन में कितने नंबर आ रहे हैं, कितने स्टूडेंट्स आ रहे हैं भाई, चालीस वाले चार बच्चे हैं, पचास वाले तीन बच्चे हैं, तो चालीस वाले चार थे तो एक सौ साठ नंबर बैठते हैं, और पचास वाले तीन थे तो डेढ़ सौ बैठते हैं, तो तुम्हारे टोटल यहाँ से नंबर बैठते हैं तीन सौ दस, तीन सौ दस बैठते हैं, और तुम कितना निकाल करके बैठे हो तीन सौ बत्तीस, थोड़े से बढ़ गए। तो वही बात है, हल्का फुल्का तो एरर होगा जी, ऐसा नहीं हो सकता कि एरर नहीं होगा, क्योंकि आप मर्ज कर रहे हो, है ना, डेटा मर्ज कर रहे हो, तो ऑफकोर्स कुछ तो होगा, थोड़ा बहुत तो फर्क आएगा, ठीक है जी। तो फाइनली खैर मैं इसको और ज्यादा एक्सप्लेन नहीं कर, आप अपने आप से देख सकते हो। तो फाइनली हमारे पास एफ आई एक्स आई आ जाएगा, तो that comes out to be अठारह सौ साठ, you can check it out yourself. इसलिए मैंने ये टेबल अपनी किताब से सीधे उठा करके ले आया ताकि तुम्हारा टाइम थोड़ा सा सेव हो जाए। अठारह सौ साठ हमारे पास सीधा आया बैठा है, sigma F I X I की वैल्यू कितनी होगी जी अठारह सौ साठ, और डिवाइड मारेंगे कैसे, sigma F I that is thirty. तो हम क्या कहेंगे, बस इसको ऐसे समझ लो ना, ये टेबल आपको बेसिकली समझ में आ रही है, एक्चुअल टेबल थी ये, ठीक है, एक्चुअल टेबल थी हमारे पास ये। इसमें कहते हैं एक बच्चा है दस नंबर वाला, एक बच्चा है बीस नंबर वाला, तीन बच्चे हैं छत्तीस नंबर वाले, चार बच्चे हैं चालीस नंबर वाले, तीन बच्चे हैं पचास नंबर वाले, एंड सो ऑन। वो सब तो हम पहले ही जैसे जानते हैं, इसे तो हम करते ही आ रहे थे। सीधा इनको फ्रीक्वेंसी को और मार्क्स को मल्टीप्लाई करा, फ्रीक्वेंसी मतलब नंबर ऑफ स्टूडेंट्स कितने हैं जो नंबर ये ला रहे हैं, है ना, उन सबको मल्टीप्लाई करवाया और ये बन गया one double seven nine, divide कर दिया नंबर ऑफ स्टूडेंट से, मतलब टोटल फ्रीक्वेंसी से हमारा आंसर आ, जा, आ जाता था, डायरेक्ट आंसर था। लेकिन अब हमने थोड़ा सा अप्रोक्सीमेट किया और हमने क्या कह दिया, जो पहले हमारे पास थे कि एक बच्चा दस नंबर वाला, एक बच्चा बीस नंबर वाला, अब मैं उसको ऐसे बना करके बैठ गया हूँ, दो बच्चे दोनों सत्रह पॉइंट पांच नंबर वाले एंड सो ऑन। ठीक है, खैर मैंने काफी बार रिपीट कर दिया, आपको समझ में आ चुका होगा। अठारह सौ साठ हमारे पास टोटल आया, डिवाइडेड बाय तीस करेंगे तो कितना आंसर आया जी ये सिक्सटी टू। ऑफकोर्स थोड़ा सा फर्क आ गया, पहले हम कितना निकाल करके बैठे थे फिफ्टी नाइन पॉइंट थ्री, अब कितना आ रहा है जी सिक्सटी टू आ रहा है, तो हल्का एक दो नंबर्स का, दो नंबर, दो ढाई नंबर का फर्क आया है ना, कितना लगभग, हाँ इतना ही है, टू पॉइंट सेवन मार्क्स का फर्क आया, कोई बात नहीं, ठीक है, इससे कोई खास फर्क नहीं पड़ना, बट डेटा तो हमारे पास काफी हद तक आ, कम हो गया ना, कंडेंस हो गया ना, बस दैट्स इट, ठीक है। तो अब आई थिंक आपको समझ में आ गया होगा कि ग्रुप डेटा का mean कैसे निकालना है। कुछ भी नहीं है जी, क्लास इंटरवल होगा, नंबर ऑफ स्टूडेंट्स या जो भी कुछ गिवन होगा, तो इंटरवल का mean निकाल लेना, मल्टीप्लाई बाय फ्रीक्वेंसी कर लेना, हमारे पास एफ आई एक्स आई आ जाएगा, उस सबको सम कर लेना, that is sigma F I X I divided by frequency, है ना, मतलब नंबर ऑफ स्टूडेंट्स देख लेना कितने, आंसर आ जाएगा। आई होप आपको समझ में आ गया होगा मीन ऑफ ग्रुप डेटा कैसे निकालना है। करो शाबाश, नोट डाउन, फिर मैं आ गया, हो गया, आ जाओ आगे। अच्छा जी, अब एक और ये जो हमने करके दिखाया ना बेटा, इसको हम ना, मैं थोड़ा सा नाम भी बता देता हूँ, इसको हम बोलते हैं बेटा डायरेक्ट मेथड। ये है जी direct method. Why I am calling it direct method, क्योंकि आपने डायरेक्ट कैलकुलेशंस करी है भाई, है ना, आपने डायरेक्ट mean निकालने की कोशिश करी है।
यहाँ से क्लास इंटरवल का एवरेज निकाल लिया, मतलब वही mean निकाल लिया, और एफ आई जो हमारे पास फ्रीक्वेंसी नंबर ऑफ स्टूडेंट्स उनको मल्टीप्लाई करा करके एफ आई एक्स आई निकाल लिया, उसे फिर सम कर लिया, सिग्मा एफ आई एक्स आई निकाला और डिवाइडेड बाय सिग्मा एफ आई कर दिया, काम खत्म हो गया। ठीक है, तो हमने ये डायरेक्ट मेथड लगाया, डायरेक्ट आंसर निकला। अच्छा, दूसरा होता है बेटा एज्यूम्ड mean मेथड, ये भी ये इंटरवल के लिए ही है, ठीक है ना। अगर इंटरवल्स गिवन है तो हम दूसरा एक और है एज्यूम mean मेथड, उससे भी हम mean निकाल सकते हैं। द बेसिक एम इज हम कैलकुलेशंस को कम करना चाहते हैं और इसके ऊपर हमारा कोई एम नहीं है, हम डेटा को जल्दी से जल्दी हैंडल करना चाहते हैं, दैट इज आवर एम। तो उसके लिए हम एक नया मेथड समझ रहे हैं, एज्यूम्ड mean मेथड, वो भी मैं आपको समझा देता हूँ। तो अभी पहले हमने क्या देखा, डायरेक्ट मेथड, उसमें डायरेक्ट कैलकुलेशंस। दूसरा है एज्यूम्ड mean मेथड, उसमें क्या होता है, नाम से समझो बेटा, एज्यूम्ड mean मेथड का मतलब क्या होगा, हम एक mean अपने एज्यूम कर लेंगे और वो mean क्या हो सकती है, वो तुम्हारी इच्छा, जो मन कर रहा है वो मान लो। The most logical thing will be what, आप इन सब में से ये ये हमारे पास मार्क्स आ रहे हैं ना, ये क्लास इंटरवल था, उसका हमने mean ये निकाल करके रखा हुआ, इनका मिड ले लो, ठीक है, इसका मिड ले लो। मिड जैसे देखो आप एक दो तीन चार पाँच छह, अच्छा ठीक है, बढ़िया काम हो गया, छह है ना, तो छह का मिडल निकालने की कोशिश करोगे तो कितना आएगा जी, 47.5 भी आ सकता है और 62.5 भी आ सकता है। तुम्हारी इच्छा, तुम दोनों में से जो लेना चाहो ले लो, कोई फर्क नहीं पड़ना, क्योंकि हम अपनी मर्जी से एज्यूम कर रहे हैं mean, जो हमारा मन कर रहा है। तो हमने 47.5 ले लिया, यहाँ पे इन्होंने ये लिया, तो हम ये ले लेते हैं, ठीक है जी, 47.5 हम एज्यूम्ड mean ले लेते हैं। तो मैं लिख देता हूँ एज्यूम्ड mean इज 47.5, ठीक है, ये हमने मान ली। अच्छा जी, अब हम क्या करेंगे, हम ना कैलकुलेट करेंगे डीआई। पहले हम क्या कैलकुलेट कर रहे थे बेटा, एक्सआई कैलकुलेट तो कर, एफ आई एक्स आई कैलकुलेट कर रहे थे ना, तो हम अभी पहले एक्सआई से हम डीआई निकालने की कोशिश करेंगे, ठीक है। एक्सआई हमारे पास है, अब हम डीआई निकालेंगे। डीआई क्या होगा जी, XI minus that assumed mean, ठीक है, ये एक्सआई था हमारे पास, उसमें से एज्यूम्ड mean घटा देंगे 47.5, तो 17.5 में से 47.5 के 30 आया, 32.5 में से 47.5 के माइनस पंद्रह आया, एंड सो ऑन। अब देखो ये कितना साफ सुथरा डेटा है, कैलकुलेशन देखो कितनी अच्छी हो जाएगी। पहले आपको ये सब कैलकुलेट सत्रह पॉइंट पांच इंटू दो करना, बत्तीस पॉइंट पांच इंटू तीन करना, forty seven point five into सात करना मुश्किल लग रहा है ना। अब ये थोड़ा सा आसान हो जाएगा। अभी फोर्टी सेवन पॉइंट फाइव घटा दो तो ऐसे बन के आया माइनस तीस, माइनस पंद्रह, जीरो, पंद्रह, तीस, पैंतालीस। अब उसको ये क्या है, माइनस तीस इंटू दो करोगे सीधा माइनस आठ आएगा, माइनस पंद्रह इंटू तीन करोगे तो सीधा माइनस पैंतालीस आएगा, तो जीरो इंटू सात सीधा जीरो हो गया, और छह इंटू पंद्रह सीधा नब्बे हो गया, एंड सो ऑन। कितनी आसान कैलकुलेशन होगी, बार बार बोल रहा हूँ, सिर्फ कैलकुलेशन को आसान करने के लिए हमने ये काम किया है, एज्यूम्ड mean मेथड, ठीक है जी। तो यहाँ से हमने निकाली है ना, हमने एज्यूम कर लिया mean 47.5, उसके हिसाब से हमने डीआई निकाल लिया, ठीक है, डेविएशन, डीआई मतलब deviation, deviation from the mean, जो हमें एज्यूम्ड mean थी उससे डेविएशन कितना हुआ, जो ये, ये नंबर से एक्स आई माइनस फोर्टी सेवन पॉइंट फाइव करके हमने ये आंसर निकाला है। अब बस ये इसको आपने एफ आई डी आई कर लिया है ना, हम एफ आई एक्स आई करते थे, अब हमने एफ आई डी आई कर लिया। एफ आई डी आई को हमने सम भी कर लिया ना, माइनस आठ माइनस पैंतालीस, साइन का ध्यान रखना भाई, साइन मत इग्नोर कर देना, ऑफकोर्स माइनस तीस आया है ना, तो माइनस तीस इंटू दो माइनस आठ एंड सो, इन सबको ऐड कर, इन सबको ऐड करके निकला चार सौ पैंतीस। तो हम जैसे किया करते थे sigma F I X I upon F I, तो हम यहाँ पे अगर मैं करूँ sigma F I D I upon sigma F I तो क्या निकलेगा जरा चेक करें।
तो यहाँ से निकल के आएगा जी चार सौ पैंतीस बटे तीस। अब ये तो कहीं दूर दूर तक सेम नहीं आंसर आना, और वो हमारे को पता भी आंसर आना भी नहीं था, है ना। अब देखो क्यों, क्योंकि माइनस फोर्टी सेवन पॉइंट फाइव घटा हुआ था। तो मैं आपको थोड़ा सा समझाता हूँ कि एग्जैक्टली हो क्या रहा है यहाँ पे। मैं डायरेक्ट आंसर आपके ऊपर सीधा नहीं थोपता, थोड़ा सा प्रूफ देता हूँ। देखो भाई, sigma F I D I upon sigma F I था ना, तो डी आई की वैल्यू क्या थी भाई, X I minus forty seven point five. तो ये हम कर लेते हैं। तो sigma F I multiplied by क्या हो रहा है, X I minus forty seven point five या है ना, अच्छा ठीक है। और उसके बाद नीचे क्या हो रहा है, सिग्मा एफ आई हो रहा है। ये हमने किया है, ठीक है, ये हमने किया है। तो अब आप जरा मुझे बताओ, ये जब कैलकुलेट आप करोगे, ये मल्टीप्लाई होगा, तो आप क्या बोलोगे, sigma F I X I divided by sigma F I, ठीक है जी, minus sigma F I multiplied by forty seven point five divided by sigma F I. ये बात पकड़ में आती है कि नहीं? ये समेशन है बेटा, प्लीज थोड़ा समेशन वगैरह सब आपको आना चाहिए, बेसिक चीजें हैं, और नहीं आती तो मैं वही चीजें, मैं हमेशा हर चीज को डिस्क्रीट मैथमेटिक्स से लिंक करता हूँ, बट आपको डिस्क्रीट पढ़ना पड़ेगा। डिस्क्रीट मैथमेटिक्स में मैंने समेशन का पूरा चैप्टर पढ़ाया आपको कम्बिनेटोरिक्स में, याद करो, है ना, कम्बिनेटोरिक्स में मैंने सारा ये सब बता रखा है, तो यहाँ मेरे ख्याल से मेरे को रिपीट नहीं करना चाहिए। समेशन हो रहा है ना सारा, तो sigma F I X I divided by sigma F I और minus sigma F I into forty seven point five, forty seven point five divided by sigma F I, ये हो गया, ठीक है। अब हम क्या कहेंगे, फोर्टी सेवन पॉइंट फाइव हर एक फ्रीक्वेंसी से मल्टीप्लाई हो रहा होगा, तो फोर्टी सेवन पॉइंट फाइव को सीधा बाहर लेकर के आ सकते हो। तो sigma F I X I divided by sigma F I minus forty seven point five multiplied by sigma F I upon sigma F I, ये समझ गए होगे, फोर्टी सेवन पॉइंट फाइव आगे आ जाएगा, ठीक है। तो ये cancel out, sigma F I upon sigma F I cancel out, तो यहाँ से ये बचेगा। तो sigma F I upon sigma F I, ये क्या, ये क्या होता था जी, sigma F I X I upon sigma F I, ये हमारे को पता है मीन होता है, है ना। तो जो मीन आएगी उसमें से हम ये घटा देंगे फोर्टी सेवन पॉइंट फाइव, ठीक है। और ये आंसर हमारे पास आया बैठा है क्या, ये आंसर हमारे पास आया बैठा है ये four thirty five point, four thirty five divide by thirty, sigma F I D upon F I था ना भाई, मैं लिख देता हूँ, मैं लिख देता हूँ। तो ये हमारे पास आया बैठा है sigma F I D I upon sigma F I. ये ऊपर देखो ध्यान से, sigma F I D I upon sigma F I four thirty five upon thirty, इसको हमने ऐसे से खोल खोल के आगे आगे काम किया है। तो sigma F I D upon sigma F I that is equal to ये, ये चीज आई है। तो अब हम क्या कहेंगे कि ये फोर थर्टी फाइव डिवाइडेड बाय कितना है बैठा है जी, thirty, four thirty five divided by thirty, that will be equal to जो हमारा मीन होना चाहिए वो माइनस फोर्टी सेवन पॉइंट फाइव। तो एक्चुअल मीन क्या हो जाएगा जी, four thirty five divided by thirty plus forty seven point five, ठीक है जी। अब ये आंसर निकालो, ये कितना निकलेगा, three one the three, three three four ज़ा ट्वेल्व, थ्री फाइव द फिफ्टीन, तो fourteen point five plus forty seven point five which comes out to be sixty two, जो हमारे को चाहिए था वही मिल रहा है। पीछे भी हमने सिक्सटी टू ही निकाला था। आपको लग रहा होगा पता नहीं सर ये क्या कैलकुलेशंस आपने बिठाई हैं एंड ऑन, मोटी मोटी बात समझा देता हूँ। ये मैंने प्रूफ दिया बेटा, ये सिर्फ और सिर्फ आपके सामने मैंने प्रूफ किया है अगर आपको प्रूफ समझ में अच्छी बात है, नहीं तो गोली मार के शूट करो, हमारे को उससे मतलब नहीं है। लेकिन आपको पता है मेरे, मैंने आप लोगों से वादा कर रखा है कि मैं कोई भी चीज बिना प्रूफ के नहीं बताऊंगा, पूरा ढंग से एक एक बात आपको एक्सप्लेन करूंगा। तो उस चक्कर में मैंने आपको सारा कुछ समझाया है। अल्टीमेटली फाइनल आंसर क्या आना है मैं आपको सीधा बता देता हूँ भाई। एज्यूम्ड मीन मेथड सिर्फ ये बात कहने की कोशिश कर रहा है, जो आपको अगर यहाँ पे समझ में आया तो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो मैं फाइनल आंसर आपको बता रहा हूँ। क्या कहता है एज्यूम्ड मीन मेथड? ये कहता है जी जो क्लास इंटरवल है और नंबर ऑफ स्टूडेंट्स हमारे पास गिवन थे, ये दो कॉलम्स हमारे पास गिवन थे सिर्फ, और आपको कहा गया गेट में कि मीन निकाल करके बताओ। तो मीन निकालने के चक्कर में आपने क्या किया, क्लास मार्क्स निकाल लिए, ये, ये एक्स आई निकाल लिया, ये, you can say average निकाल लिया इन सबके, और हमने एक एज्यूम्ड मीन रख लिया 47.5। तो D I will be equal to X I minus forty seven point five. तो अब हर एक में से मैंने 47.5 घटा दिया, हर एक इस नंबर में से 47.5 घटा दिया, फाइनल आंसर हमारे पास ये निकले। इनको हमने मल्टीप्लाई करा दिया इससे, मतलब ये फ्रीक्वेंसी से, तो minus thirty into two and so ये सब आंसर निकला है 435। तो हम फाइनली क्या कहेंगे, हमारा आंसर कितना होगा जी, four thirty five divided by thirty sigma F I D I upon F I, और फिर प्लस में जो एज्यूम्ड मीन आपने माना हुआ था वो, दैट्स इट. ठीक है जी। तो हम फाइनली जो क्रक्स है, जो कोर रिजल्ट है वो ये है कि हम एज्यूम्ड मीन मेथड से फाइनली क्या कह रहे हैं, सिग्मा आप कर लो F I D I upon sigma F I plus में जो आपका एज्यूम्ड मीन था 47.5, this will give you your answer, that's it, काम खत्म, बस इससे ऊपर मैं और कुछ नहीं कहना चाहता था। ठीक है, ये है हमारा बॉटम लाइन, ये है हमारा क्रक्स फाइनल, और ये सब कैसे आया वो सारा मैंने आपके सामने प्रूफ रख दिया कि ऐसे ऐसे करके हमने सारा निकाला है। आई होप आपको बहुत अच्छे से पकड़ में आया होगा मैं यहाँ पे क्या करने की कोशिश कर रहा हूँ। तो एज्यूम्ड मीन मेथड बहुत ईजी है, कुछ भी नहीं है, जो तुम्हारा मन कर रहा है वो तुम एज्यूम्ड मीन मान सकते हो, ये भी बहुत बड़ी बात है। जो मन कर रहा है, मैंने 47.5 से आपको करके दिखाया है, आपके लिए होमवर्क है आप 62.5 के हिसाब से करोगे। ठीक है, 62.5 आप एज्यूम्ड मीन मान लो, यहाँ से सारे आंसर्स निकालना, सब कुछ वही का वही आएगा जो मैंने भी आपको दिखाया, क्योंकि अल्टीमेटली हमने ये चीज, ये देखो, ये, ये कटना ही है, है ना, जो भी आंसर, आंसर यहाँ से निकालोगे वो वहां पे जाके ऐड होगा एंड सो ऑन। प्लीज मैं और ज्यादा इसमें डीप में नहीं जा रहा, मेरे ख्याल से आपको समझ में आ रहा होगा हम यहाँ पे क्या कर रहे हैं। तो एज्यूम्ड मीन में ये कोई जरूरी नहीं कि आपको क्या लेना है, जो मन कर रहा है आप वो मीन ले लो, बस आपकी कैलकुलेशन आसान करने के चक्कर में हमने ये काम किया है। और फाइनली जो आपने मीन लिया होगा, जो भी एज्यूम्ड मीन होगा, उसको आपको ऐड कर देना होगा sigma F I D I upon sigma F I के साथ, बस ये आपको करना है। ठीक है, तो एक अगर आप कहते हो तो चलो मैं एक झटके में आपको वो भी दिखा देता हूँ, है ना। हम एज्यूम्ड मीन ले लेते हैं 62.5, उसके हिसाब से देखते जरा क्या आंसर निकलेगा। तो 62.5 में से 17.5 जाएगा तो कितना आंसर निकलेगा जी, 17.5, ये जीरो, बारह में से सात गया आ, पांच, है ना, और फिर यहाँ पे बच गया जी पांच, पांच में से एक गया चार, पैंतालीस। तो पहले क्या आएगा जी माइनस पैंतालीस। अच्छा अगले का क्या आएगा बत्तीस पॉइंट पांच था ना, तो आ, कितना हमने लिया था sixty two point five minus बत्तीस पॉइंट पांच, तो ये तो आप सीधा ही बता दोगे 62.5 माइनस बत्तीस पॉइंट पाँच, ये जीरो हो गया, ये जीरो हो गया, ये तीस हो गया, तो फिर ये कितना आएगा जी, माइनस तीस आएगा। उसके बाद फिर आई थिंक आप समझ पा रहे होगे माइनस पंद्रह आएगा, you can calculate yourself, है ना। उसके बाद आएगा जी जीरो, क्योंकि ये था, क्योंकि पंद्रह पंद्रह का गैप है ना सीधा सीधा, तो ये भी आप समझ पा रहे होगे, आगे आएगा पंद्रह और आगे आ जाएगा जी बीस। You can check it out yourself, ठीक। अच्छा सॉरी तीस, तीस, सॉरी फॉर दैट थर्टी, ठीक है जी। तो ये हमारे पास क्या निकला है जी, डी आई निकला है, ठीक है जी। अब एफ आई डी आई करना है हमारे को, तो, अ, एफ आई डी आई करोगे तो कितना आंसर निकालोगे जी, माइनस नब्बे, ये दो से मल्टीप्लाई होगा, ये ती-, ती-, ये मान-, माइनस नाइन्टी फिर से आ जाएगा, फिर सात से मल्टीप्लाई होगा पंद्रह, माइनस एक सौ पाँच आ जाएगा, अगला तो जीरो आना ही आना है। और उसके बाद फिर ये, ये, ये कितना हमने निकाला, पंद्रह, पंद्रह इंटू छः नब्बे बन जाएगा, और तीस इंटू छः एक सौ अस्सी बन जाएगा। इनको हमारे को ऐड करना है। समझ में आया क्या किया मैंने? कुछ नहीं किया बेटा, ये हमारा डीआई निकला बैठा था ना, पहले ये डीआई था, है ना, पहले ये डीआई था, लेकिन अब हमने एज्यूम्ड मीन ले लिया 62.5, उसके हिसाब से कर रहे हैं, तो हमने डीआई निकाला। डीआई क्या था भाई, एक्सआई माइनस यहाँ पे 47.5 के बजाय हम 62.5 सब्ट्रैक्ट करने की कोशिश करेंगे, तो क्या निकलेगा जी ये, तो ये 62.5 माइनस 17.5 that comes out to be minus forty five. फिर, फिर पंद्रह पंद्रह का गैप था, आई थिंक आप समझ पा रहे होगे, तो ये गैप चलता जाएगा, माइनस पंद्रह, माइनस पैंतालीस, माइनस तीस, माइनस पंद्रह, जीरो, पंद्रह, तीस। इतना आसान है कैलकुलेशन, देख रहे हो ना, यही फायदा है एज्यूम्ड मीन मेथड का। अच्छा, उसके बाद फिर यहाँ से फिर हमने क्या कर लिया, ये मल्टीप्लाई करा लिया नंबर ऑफ स्टूडेंट्स के साथ एफ आई डी आई, तो मैं लिख देता हूँ एफ आई डी आई मैंने निकाल दिया। हाँ जी, तो कितना निकला जी, माइनस पैंतालीस इंटू दो माइनस नब्बे, फिर, अ, माइनस तीस इंटू तीन माइनस नब्बे, and so please you can check it out yourself. Seven into fifty minus पंद्रह एक सौ पाँच हो गया, यहाँ पे जीरो आ ही गया, उसके बाद दो बार छह था तो पंद्रह इंटू छह नब्बे, तीस इंटू छह एक सौ अस्सी। तो मैं देखो सीधा सीधा देखो कितना बढ़िया करके दिखाऊंगा मैं तुम्हारे को। देखो एक नब्बे और एक नब्बे ये उड़ गया, ठीक है, और फाइनली माइनस नब्बे था तो फिर यहाँ पे नब्बे बच गया, और नब्बे और एक सौ पाँच कितना आ गया जी, देख रहे हो कितनी ब्यूटीफुल कैलकुलेशन है ये सारी, है ना। तो ये बन के आ गया जी one ninety five, one ninety five is the answer. अच्छा सॉरी, ये माइनस एक सौ पाँच है ना, माइनस एक सौ पाँच है और नब्बे है, तो क्या आंसर आएगा जी, माइनस में आंसर आएगा, कितना आएगा जी ये, आ, ये प-, पाँच और इधर से बचेगा एक, माइनस पंद्रह, माइनस पंद्रह हमारे पास टोटल सम हो गया है। कैसे किया मैंने, फटाफट समझ में आ गया ना, माइनस नब्बे प्लस नब्बे उड़ा दिया और माइनस नब्बे एक सौ अस्सी में से नब्बे बच गया, और नब्बे और माइनस एक सौ पाँच था तो माइनस पंद्रह हमारे पास आया। ठीक है जी, जो भी आया हम उसको करेंगे। तो अब हम क्या कहेंगे जी, sigma F I D I upon sigma F I करो और साथ में एज्यूम्ड मीन ऐड कर देना। एज्यूम्ड मीन कितना हमने ले रखा था, 62.5, तो आप ऐड कर देंगे 62.5। तो sigma F I D I हम करके बैठे हैं माइनस पंद्रह डिवाइडेड बाय कितना था जी ये स्टूडेंट्स, तीस थे। तो कितनी आसान कैलकुलेशन है बेटा, देखो मजा आ जाएगा तुम्हारे को, 62.5। तो यहाँ से ये घटा, ये कितना है जी, माइनस, अ, पॉइंट फाइव बचा है ना, आई थिंक आप समझ रहे हो, पंद्रह बटे तीस है माइनस पॉइंट फाइव, तो ये घटा तो 62 इज द आंसर, जो चाहिए था वही आया है।
आई थिंक आपको समझ में आएगा हमने क्या किया। तो ये फायदा है जी एज्यूम्ड मीन मेथड का, the only thing is calculation कम हो जाएंगी और कुछ नहीं, ठीक है। जो आपका डायरेक्ट मेथड था वो भी काम कर रहा था, बट ये कितना अजीब था, सत्रह पॉइंट पांच इंटू दो करना, बत्तीस पॉइंट पांच इंटू तीन करना, पैंतालीस पॉइंट पांच इंटू सात करना, एंड ऑन कैलकुलेटर यूज करोगे फालतू का दिमाग खराब होगा, वो सब करने की जरूरत ही नहीं है। एज्यूम्ड मीन मेथड लगाओ, तो हमने एज्यूम्ड मीन पहले रख लिया 47.5, उसके हिसाब से कैलकुलेशंस कर ली, और उसके बाद 62.5 लेकर के उससे भी कैलकुलेशन करके दिखा दी। आंसर ऑफ कोर्स ये माना था, और कितनी जल्दी और कितनी ब्यूटीफुल कैलकुलेशन है, इस पे ध्यान लगाओ बस। आई बात पकड़ में, आ जाओ आगे। अगला मेथड, अगला मेथड होता है बेटा स्टेप डेविएशन मेथड। और बढ़िया, बस कैलकुलेशन को कम करना है, हमने कुछ नहीं करना, और कैलकुलेशन को हमने कम करने की कोशिश करी। हमने क्या करा, अब देखो हमने अभी पीछे जो एज्यूम्ड मीन लिया था वो कितना था, ये 47.5 था, है ना, 47.5 था ना, एक बार चेक कर लेते हैं, हाँ 47.5 था एज्यूम्ड मीन। तो एक्स आई माइनस 47.5 हमने कर लिया, वही जो अभी तक हम करते आ रहे थे, है ना। बार बार बोल रहा हूँ, क्वेश्चन यही है, क्लास इंटरवल और फ्रीक्वेंसी, ये दो चीजें हमारे पास गिवन है और आपको कह दिया गया कि मीन निकाल करके दिखाओ, ठीक है। तो आपने क्लास इंटरवल से अपना वो निकाला, मीन निकाला क्लास इंटरवल का, दस जमा पच्चीस बटे दो सत्रह पॉइंट पांच एंड सोने सारे एक्स आई निकले बैठे हैं, और फिर डेविएशन निकाला हमने एज्यूम मीन के अकॉर्डिंग 47.5 हमने एज्यूम कर रखी थी मीन, उसके अकॉर्डिंग ये सारे बन गए माइनस तीस पंद्रह जीरो पंद्रह तीस पैंतालीस। अच्छा अब एक मजे की बात देखो, और कैलकुलेशन कम हो जाएगी, कैसे भाई, तीस पंद्रह जीरो पंद्रह तीस पैंतालीस, सारे पंद्रह पंद्रह के है ना, पंद्रह से डिवाइड मार दो, इतना बढ़िया काम हो जाएगा। पंद्रह से जैसे मैं डिवाइड मारूंगा तो माइनस दो माइनस एक जीरो एक दो तीन। अब इनको आप मल्टीप्लाई कराओ फ्रीक्वेंसी के साथ, तो यही हो गया एफ आई यू आई। ये आया जी हमारे पास final answer F I U I का। और हम बस क्या करेंगे, sigma F I U I कर लेंगे, डेट इज 29, और फ्रीक्वेंसी कितनी थी 30। और अब देखते हैं फिर कैसे निकलेगा, है ना। मैं आपको पहले प्रूफ देता हूं, फिर मैं आपको बताऊंगा कि क्या है, है ना। चलो शुरू हो जाओ फटाफट। तो हमने देखो बेटा, हमने क्या करना है, sigma F I U I upon sigma F I, इसकी वैल्यू हमारे को मिल चुकी है उनतीस बटे तीस। अब बस यू आई क्या है एग्जैक्टली वो वैल्यू फिल कर दो और आपके पास पता लग जाएगा कि क्या चल रहा था। तो सिग्मा एफ आई और यू आई क्या है भाई, ये है X I minus A by H. तो X I minus A, A हमारे पास क्या था, assumed mean, that is 47.5 divided by H. H क्या है भाई, जो हमने ये माना हुआ था, इन सब का हाईएस्ट कॉमन फैक्टर समझ लो एच। तो ये क्या था, 15 था, तो इसलिए मैंने बटा 15 कर रखा था, डिवाइड कर दिया सिग्मा एफ आई से। ये कहानी आई है जी, ठीक है। और ये वैल्यू पूरी आपको क्या दे रही है, उनतीस बटे तीस। अब आप देखो भाई वही बात है, थोड़ा सा समेशन आना चाहिए मेरे बच्चे। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे सीधा बोलेंगे जी sigma F I X I और बटे पंद्रह होगा ना तो वो बाहर आ जाएगा, क्योंकि हर जगह बटे पंद्रह बटा पंद्रह हो रहा होगा, तो समेशन है तो कॉमन निकल के बाहर आ जाएगा। तो एक बटा पंद्रह सीधा बाहर आ गया और divided by sigma F I.
माइनस सिग्मा, है ना, minus sigma F I multiplied by 47.5, ये माइनस क्यों गया, क्योंकि माइनस 47.5 था ना इसलिए, बटे 15 अपॉन सिग्मा एफ आई, ठीक है जी। और ये कितना आ रहा है, उनतीस बटे तीस आ रहा है, देखो जरा ध्यान से, ठीक है जी। अच्छा अब मैं क्या करता हूँ, ये ये आपको पता है, ये हमारी एक्चुअल मीन है, sigma F I X upon sigma F I, तो एक्स बार हम मीन को रिप्रेजेंट करा रहे हैं बटे पंद्रह माइनस सिग्मा एफ आई, ये, ये 47.5 बटे पंद्रह सीधा बाहर आ जाएगा, 47.5 बटे पंद्रह, और sigma F I upon sigma F I वो कैंसिल आउट हो जाएगा, which comes out to be 29 upon thirty. तो अल्टीमेटली अब हम क्या कहेंगे, एक्स बार बटे पंद्रह दैट विल बी उनतीस बटे तीस प्लस 47.5 बटे पंद्रह, ठीक है जी। तो अब जरा देखो ये क्या बन के आएगा, है ना, तो हम एलसीएम ले लेते हैं 30, तो ये कितना बन के आया उनतीस प्लस यहाँ से ये कितना बन के आएगा जी, आ, ये 2 से मल्टीप्लाई हो जाएगा ना, तो ये कितना हो गया जी, एट्टी फाइव, पिचासी हो गया ये, है ना, बटा तीस, तो ये कितना हो गया जी एक्स बार बटे पंद्रह। तो अल्टीमेटली एक्स बार क्या हो जाएगा, उनतीस प्लस पिचासी बटे तीस इंटू पंद्रह, ये बन गया जी दो, और ये कितना है जी नौ पाँच चौदह, आठ दो दस और एक ग्यारह बटे दो, तो ये कितना आ रहा है आठ दो दस और एक ग्यारह, तो ये आ जाएगा जी टू फाइव द फिफ, टू फाइव द टेन वन फिफ्टी सेवन आ रहा है जी, है ना। कहीं मुझे लग रहा है शायद कैलकुलेशन मिस्टेक हुई होगी, एक मिनट जरा मैं चेक कर लेता हूँ। हाँ ये 9 आना चाहिए था, सॉरी फॉर दैट, है ना, वही 95 आना चाहिए था ये, ठीक है ना, 47.5 है ना, इंटू टू करोगे तो 95 ही तो बन के आएगा ना। हाँ तो यहाँ पे ये भी 95 होना चाहिए था, तो 12, हाँ तो अब आ गया ना, ये देखो जी 60 फर्स्ट क्लास आ गया। वही है, बस हल्की सी कैलकुलेशन मिस्टेक थी और कुछ नहीं, जो चाहिए था हमारे को वही 62 चाहिए था, वही 62 ही आया है, बिल्कुल सेम टू सेम आंसर आया। तो अब हमने बस यही सीखा, इसको हम बोल देते हैं बेटा स्टेप डेविएशन मेथड। तो स्टेप डेविएशन मेथड में कुछ नहीं है जी, हमने वही अपने एज्यूम्ड मीन रखा, एज्यूम्ड मीन को एक हाईएस्ट कॉमन फैक्टर इनमें इनका देख लिया, उससे डिवाइड मार दिया बस। तो फाइनली आपके पास आंसर क्या निकलेगा मैं वो भी आपको बता देता हूँ। जो ये, ये सब तो हमने प्रूव कर दिया है, है ना, हम सीधा बस आंसर जो मोटी मोटी बात है मैं वो ये कहूंगा कि आप क्या, आपको क्या करना है, sigma F I U I upon sigma F I, यहां से जो आंसर निकलेगा उसको आपको एक तो ऐड करना पड़ेगा इसमें, ए, एक अच्छा एक तो डिवाइड कर रखा था ना हाईएस्ट कॉमन फैक्टर से, तो इसको यहाँ पे डिवाइड कर लेना, मल्टीप्लाई करा देना 15 से, बिल्कुल रिवर्स का डिवाइड किया था तो यहाँ पे मल्टीप्लाई हो जाएगा, और प्लस आपको क्या करना पड़ेगा, जो ये था एज्यूम्ड मीन था, एज्यूम्ड मीन कितना था 47.5 था, तो 47.5 हमारे को ऐड करना पड़ेगा, है ना। यही हमने एक बार चेक करो जरा, हमने ये किया कि नहीं किया है।
तो हाँ अच्छा सॉरी 47.5 बटे पंद्रह, सॉरी फॉर दैट, बटे पंद्रह, क्योंकि ये ये भी तो हो गया था ना, आई थिंक आप समझ गए होंगे। यहाँ यहाँ से चेक करो, दिक्कत है तो यहाँ से चेक करो। देखो क्या किया गया भाई, एज ये फाइनल मीन क्या निकला है जी, जो हमारे पास F sigma F I U I upon sigma F I ये था ना, ये था, उसमें आपने प्लस कर दिया है ये 47.5 बटे पंद्रह, जो एज्यूम्ड मीन था बटे पंद्रह, वो प्लस कर दिया है और पूरे को पंद्रह से मल्टीप्लाई किया है। हाँ सॉरी मैं गलत कर गया, तो इसको आप प्लस करेंगे और इस पूरे को आप आगे मल्टीप्लाई करा देंगे पंद्रह से। That's it, this is our final answer. ठीक है जी, तो अब आप चेक कर सकते हो, यहाँ पे एक बार मैं फिर भी चेक करा देता हूँ कि कहीं कुछ मिस्टेक ना हो रही है। उनतीस बटे, ये पूरा सिग्मा एफ आई यू उनतीस निकला था ना, उनतीस बटे तीस plus forty seven point five upon पंद्रह, और पूरे को हमने पंद्रह से मल्टीप्लाई कराया था। You can check it out yourself, यही हमने किया था। ठीक है जी, तो हमने फाइनली क्या किया, जो हमने डिवाइड किया था ना एक कॉमन फैक्टर से, उसको ऑफ कोर्स आपको मल्टीप्लाई भी तो करना पड़ेगा ना, आप ऐसे समझ सकते हो। देखो सबसे बेसिक बात क्या है कि ये डिवाइड किया था आपने तो वो मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। अब ये एज्यूम्ड मीन को आपने पंद्रह से क्यों डिवाइड किया, क्योंकि ऑफ कोर्स बेटा X I upon H minus A A upon H ऐसे बन के आ रहा है। यू आई क्या बन के आ रहा है, X I upon H minus A upon H. I think समझ गए होगे आप लोग, मैं इसमें और ज्यादा नहीं बोलना चाहता। ठीक है, तो क्लियर हो गया होगा सबको। तो इसलिए forty seven point five divide by fifteen हुआ है, और sigma F I U I upon sigma F I ये हमारे पास फाइनल सब निकला ही बैठा था, प्लस में forty seven point five upon fifteen हो गया, मल्टीप्लाई बाई फिफ्टीन हो गया। तो ये फिफ्टीन क्या है भाई, जो आपने ये डिवाइड मार रखा था जिससे, ठीक है ना। तो हर जगह डिवाइड किया तो फाइनली मल्टीप्लाई भी तो करना पड़ेगा ना, तभी तो मीन निकलेगा। एवरेज का चैप्टर याद करो, मैंने एवरेज में एप्टीट्यूड में मैंने सारा समझा रखा है भाई। हर एक क्वांटिटी को अगर सेम नंबर से सब्ट्रैक्ट कर दोगे तो मीन भी या जो एवरेज होगी वो भी सेम क्वांटिटी से घट जाएगी। ठीक है, वो वही वही सब कहानी है बेटा, और कुछ नहीं है। ठीक है जी, आई होप आपको क्लैरिटी आ रही होगी मैं यहाँ पे क्या कहने की कोशिश कर रहा हूँ। ठीक है जी, चलो करो शाबाश, नोट डाउन, फिर मैं आगे बढ़ता हूँ। ऐसे वही डिवाइड करना तो वही डिवाइड हो जाना एंड सो सारे रूल्स मैंने आपको एवरेज में दिखा रखे हैं, तो ये चीजें कोई नई नहीं है आपके लिए। मैंने एवरेज वाले चैप्टर में सारी बातें कर रखी है। मल्टीप्लाई करने से क्या होगा, डिवाइड करने से क्या होगा, ऐड करने से क्या होगा, सब्ट्रैक्ट करने से क्या होगा एंड सो ऑन ना भाई। ऑब्वियस ही बात है, हमारे पास कुछ नंबर्स हैं, जैसे चार नंबर है कोई रैंडम, हर एक को मैंने पांच से बढ़ा दिया तो उनका एवरेज भी तो पांच से बढ़ जाएगा ना। ऐसी हर नंबर में से मैंने पांच घटा दिया तो एवरेज भी तो पांच से घट जाएगा ना। तो वही चीज है यहाँ पे, बस वही चीज लग रही है और कुछ नहीं लग रहा। मेरे ख्याल से आपको देखते समझ में आ गया होगा। ठीक है जी, तो ये स्टेप डेविएशन मेथड हो गया बेटा, है ना। तो तीन मेथड मैंने अभी आपको सिखाए हैं, तो आप ये देख सकते हैं, नोट डाउन कर लो। ठीक है, आगे आ जाइए। हाँ, तो अब ये क्वेश्चन मैं आपको होमवर्क में दे देता हूँ एंड आई होप आप इसको अटेम्प्ट कर लेंगे। तो ये जो तीनों मेथड मैंने आपके साथ डिस्कस किए हैं उन्हें तीन मेथड से करेंगे। परसेंटेज ऑफ फीमेल टीचर्स है यहाँ पे और नंबर ऑफ स्टेट्स और यूनियन टेरिटरीज है ना, ये हमारे को गिवन है। तो एवरेज मीन निकाल करके दिखाना है, तो डायरेक्ट मेथड से भी आप निकाल सकते हो, उसके बाद uh, ये जो था हमारा एज्यूम्ड मीन मेथड से भी निकाल सकते हो और स्टेप डेविएशन मेथड से भी निकाल सकते हो। एज्यूम्ड मीन मेथड और स्टेप डेविएशन मेथड बहुत कैलकुलेशन आसान कर देंगे, बहुत बढ़िया आंसर लेकर के आएंगे। और जो हमारे पास डायरेक्ट मेथड है ऑफकोर्स कैलकुलेशन काफी ज्यादा मांगेगा।
ठीक है, तो ये आप होमवर्क में करके आएंगे अपने आप। नेक्स्ट लेक्चर में आकर के यहीं से आगे बढ़ाऊंगा, इस क्वेश्चन को सॉल्व करूंगा ऑफ कोर्स, और फिर आगे नेक्स्ट और बातें करूंगा। ठीक है, तो हमने ग्रुप डेटा के लिए mean निकालना सीख लिया, फिर मोड देखना है, फिर median देखना है, वो सब कुछ देखना है, वो ऑफ कोर्स हम नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे। ठीक है ना, समझ में आ गया होगा। तो शुरुआत अगर आप चाहते हो तो मैं कर दूंगा, 15 से 25 6 है, तो 15 और 25, अ, प-, का एवरेज निकालना पड़ेगा, तो 25 और 15 कितना हो जाएगा, ये, अ, 40 हो जाएगा, तो, अ, 40 बटे दो बीस हो जाएगा, तो छः इंटू बीस एक सौ बीस, ऐसे ऐसे करके ये सारे बनाना, सबको ऐड कर लेना, डिवाइड कर देना टोटल फ्रीक्वेंसी से, आपके पास mean आ जाएगी। हिंट तो दे दिया मैंने आपको, आगे आप अपने आप जानते हो, ये डायरेक्ट मेथड का आंसर है, आगे आगे बाकी आप करके देख लेना। ठीक है, चलो ओके, ठीक है बेटा, thank you so much, bye bye. Video अच्छा लगा प्लीज लाइक करना, अपने फ्रेंड के साथ शेयर जरूर करना, बाय बाय। हेलो एवरीवन, अगर आप लोगों को मेरा काम पसंद आ रहा है आप प्लीज वीडियोस को लाइक करते रहा करो, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर जरूर किया करो ताकि मुझे मोटिवेशन मिले, मैं और ज़्यादा से ज़्यादा काम कर सकूं आप लोगों के लिए। और अगर आप मुझे डोनेशंस देना चाहते हो तो क्यूआर कोड आपको मिल जाएगा आप चैनल बैनर पे राइट हैंड साइड में, ऊपर टॉप राइट में। अगर आप कंप्यूटर पे देख रहे हो तो टॉप राइट कॉर्नर में मिल जाएगा, नहीं तो आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, आप उस लिंक पे क्लिक करके डोनेशन जो भी देना चाहो वो दे सकते हो। डाउट्स की बहुत प्रॉब्लम रहती है स्टूडेंट्स को कि रियल टाइम डाउट्स हम सॉल्व नहीं कर पाते फटाफट से, जैसे चाहे आप पेड कोचिंग में हो चाहे आप फ्री पढ़ रहे हो, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। आप जहां से भी कुछ भी पढ़ रहे हो मुझे इसमें दिक्कत नहीं है। आप मेरा टेलीग्राम चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, वहां पे आपके जो भी डाउट्स हैं आप पूछ सकते हो। बहुत ज्यादा एक्टिव ग्रुप है, बहुत सारे स्टूडेंट्स एक्टिव रहते हैं ग्रुप में, फटाफट से आपको रिप्लाई मिल जाएगा। लेकिन और अगर आप और ज्यादा मैनेज्ड वे में चलना चाहते हो, बहुत अच्छे से प्रॉपर मैनेज तरीके से कि डाउट्स अलग अलग हो, हम जैसे टीओसी का अलग चैनल हो, कंपाइलर का अलग चैनल हो, डिजिटल का अलग चैनल हो एंड सो ऑन, तो अलग चैनल वाइज चैनल हमने बना रखा है। बहुत अच्छा सा डिस्कॉर्ड सर्वर हमने मेंटेन किया है, है ना, एक स्टूडेंट ने बना करके दिया था, तो आप उसको भी सब्सक्राइब कर सकते हो, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सब कुछ फ्री है भैया ना, मैं किसी चीज के लिए पैसे चार्ज नहीं करता हूँ, everything is free of cost. Donation देना चाहते हो आप, मोस्ट वेलकम, आप दे सकते हो, बट ये सब चीजें मैं आप लोगों के लिए लाइफ टाइम फ्री रखूंगा। डिस्कॉर्ड सर्वर हो गया, टेलीग्राम चैनल हो गया और मेरा यूट्यूब चैनल हो गया, everything will be free of cost. मैं अपने मुंह से कभी कुछ नहीं मांगूंगा आपसे, ठीक है। आप जो देना चाहते हो आप वो मुझे दे सकते हो। Okay, thank you so much, bye bye.